नमस्कार दोस्तों SBI Securities morning podcast में आपका फिर से स्वागत है। आज के पॉडकास्ट में हम निफ्टी और बैंक निफ्टी में क्या उम्मीद करें इस पर चर्चा करेंगे और साथ ही ऐसे कौन से सेक्टर्स है, ऐसे कौन से स्टॉक्स है जिन पर आपको आज के दिन और आने वाले कुछ सत्रों के लिए ध्यान केंद्रित करना चाहिए, उस पर भी बात करेंगे। दोस्तों, अगर हम कल के मार्केट की बात करें प्राइस एक्शन पर्सपेक्टिव से, तो निफ्टी ने जो दिन का अंत है वो 0.76% की गिरावट के साथ किया, यानी काफ़ी नकारात्मक दिन जो है वो कल रहा। पर इससे भी आगे चढ़कर बैंक निफ्टी ने तो निफ्टी से भी बड़ी गिरावट दिखाई और वो 1.65% की गिरावट के साथ बहुत ही कमज़ोर प्रदर्शन उसने किया और खराब नोट पर क्लोजिंग दी। व्यापक बिकवाली जो है वो चौतरफा हमको दिख रही थी और उसका नेतृत्व जो है वो पीएसयू स्पेस में सबसे ज़्यादा देखने को मिला। उसके बाद मिड कैप और स्मॉल कैप स्पेस ने भी अपनी अपनी जो हिस्सेदारी है वो वहां पर दिखाई और तकरीबन 3 से 5% की गिरावट जो है इन तीनों ही इंडेक्सेस में देखने को मिली। यहां पर ध्यान देने वाली बात है कि IT और फार्मा सेक्टर ने दिन का जो अंत है वो हरे निशान के साथ किया और ये मार्केट को एक सपोर्ट जो है वो प्रोवाइड करने में बहुत हद तक कामयाब रहे। अब अगर हम जो है अस्थिरता की जांच करें, यानी इंडिया विक्स को देखें, तो अंतरिम बजट, फेड नीति और आरबीआई की जो मीटिंग थी उसकी घोषणा जैसे समी जो इम्पोर्टेंट इवेंट्स थे उनके बावजूद इंडिया विक्स जो है 16 के स्तरों के आसपास बना हुआ है। यानी कि अगर हम देखें तो जो इवेंट्स होते हैं उनके पहले हम जनरली देखते हैं कि विक्स जो है शूट होता है, लेकिन यहाँ पे इन इवेंट्स के होने के बावजूद, यानी इन इवेंट्स के हो जाने के बावजूद विक्स जो है 16 के ऊपर बना हुआ है। ध्यान देने योग्य प्रमुख स्तर 14 और 17.5 रहेंगे आने वाले दिनों के लिए, क्योंकि उसके ऊपर हमको जो है और भी ज्यादा अस्थिरता या जो है वोलेटिलिटी वो देखने को मिल सकती है। अब अगर हम हमने पहले भी साझा किया है कि यहाँ से आम चुनाव नजदीक आने के साथ साथ अर्थव्यवस्था में लगातार वृद्धि हो सकती है, यानी जैसा मैंने कहा कि 17.50 एक इंपॉर्टेंट स्तर रहेगा इंडिया विक्स के लिए ऊपर की तरफ। अगर वहां से आगे निकलता है तो 21 तक इंडिया विक्स जो है वो पहुंच सकता है। तो इसीलिए किसी को जो है एक्सेस लेवरेज उसमें थोड़ी सी सावधानी रखनी चाहिए और नियमित रूप से उस स्तर पर जो है मुनाफा वसूली भी करते रहना चाहिए। इसके अलावा किसी को चुनिंदा रूप से लार्ज कैप में ज़्यादा वेटेज देना चाहिए बजाय मिड कैप और स्मॉल कैप के, क्योंकि वहां पे जो है जो है वोलेटिलिटी या बीटा अगर हम देखें वो ज़्यादा हाई देखने को मिलता है, यानी उतार चढ़ाव जो है वो बहुत ज़्यादा होते हैं। अगर हम यूएस की जो 10 वर्षीय बॉन्ड यील्ड है वो उसको देखें तो वो हंड्रेड वो 4.17 के ऊंचे स्तर पर कारोबार कर रही है, वहीं डॉलर इंडेक्स 104.15 पर कारोबार कर रहा है। साथ ही साथ ब्रेंट क्रूड की जो कीमत है वो भी ऊपर की ओर ही गति दिखा रही है। तो ये थोड़ी सी कुछ चीज़ें हैं जो बाजार के लिए शॉर्ट टर्म में जो है नेगेटिव एक संकेत देती है, तो हमको इन पे नज़र बनाए रखनी होगी।
चलिए, अब हम बात करते हैं निफ्टी की। तो इंडेक्स के लिए देखा जा रहा है 21750, 21800 जो है वो एक रेजिस्टेंस के तौर पर एक्ट कर रहा है। वहीं सपोर्ट जो है वो 21550, 21580 इस जोन पर प्लेस्ड है। 21550 से नीचे इंडेक्स जो है 21430, 21380 तक फिसल सकता है और ये गिरावट जो है आगे भी बढ़ सकती है अगर 21550 से नीचे इंडेक्स ट्रेड करता है। ओआई डेटा को अगर इसमें जोड़ते हैं तो सबसे पहले तो हम लोग निफ्टी फ्यूचर्स को देखें तो 0.67 परसेंट की गिरावट जो है उसमें देखने को मिली। वहीं 1.4 परसेंट की ओवरऑल जो है ओआई में एडिशन हुआ, यानी यहाँ पे शॉर्ट बिल्डअप साफ साफ नजर आ रहा है। पीसीआर अगर हम देखें तो और उसी के साथ कॉल राइटिंग या पुट राइटिंग भी अगर हम देखें डेटा में तो 21700, 21800 इन दोनों ही स्ट्राइक पे एग्रेसिव कॉल राइटिंग देखने को मिली है। वहीं पीसीआर जो है वो 0.65 के स्तर पर कमजोर बना हुआ है। पुट राइटिंग अगर हम देखें तो 21600, 21500 के जो स्ट्राइक्स हैं उनमें हमको देखने को मिल रही है। तो अगर हम ओआई डेटा स्पेसिफिक अगर रेंज निकालते हैं तो 21450, 21830 ये तकरीबन 400 पॉइंट की जो रेंज है वो निफ्टी में निकल कर आ रही है। वहीं अगर हम बैंक निफ्टी को भी इसमें देखें तो शुक्रवार को हमने एक थोड़ा सा सुधार वहां पे देखा था, पर बैंक निफ्टी ने फिर से जो है उस सुधार को पूरी तरह से नाकामयाब करते हुए कल का जो सेशन है एक बहुत बड़ी गिरावट वहां पे हमको देखने को मिली और अब अपने ये 200 डीएमए के ऊपर बंद हुआ है, जो कि 12 से अधिक सत्रों में ये पांचवा रीटेस्ट है। यानी कि लास्ट 12 अगर हम सेशन देखें तो ये फिफ्थ टाइम है जब बैंक निफ्टी जो है अपने 200 डे लेवल पे वापस आ गया है। इत, और ये बहुत ज़्यादा क्रूशल हो जाता है आने वाले दिनों के लिए। आगे 45 300, 45 400 ये 100 डीएमए का जो जोन है वो रेजिस्टेंस के रूप में कार्य करने की संभावना है और जब तक ये पार नहीं होता है तब तक जो बिकवाली का दबाव है दोस्तों वो बना रह सकता है। नीचे की ओर अगर हम देखें तो 44 750, 44 700 इस जोन पर हमको सपोर्ट जो है मिल सकता है बैंक निफ्टी में। अगर 44 700 भी टूटता है तो इंडेक्स जो है वो 44 200 से 44 300 इन लेवल्स तक फिसल सकता है। तो बैंक निफ्टी में जरूर एक सावधानी से ट्रेड करने की आवश्यकता है। वहीं अच्छी बात यह रहेगी कि बैंक निफ्टी 45 200 से ऊपर टिके। अगर बैंक निफ्टी ऐसा करने में कामयाब रहता है तो हमको एक शॉर्ट कवरिंग जो है वो 45 600, 45 700 इस लेवल्स तक मिल सकती है। ओपन इंटरेस्ट डेटा फ्रंट पर अगर हम देखें तो बैंक निफ्टी फ्यूचर्स में 1.76 परसेंट की गिरावट आई, वहीं ओआई में 5 परसेंट का इजाफा हुआ, जिसका अर्थ है कि एक अच्छा खासा शॉर्ट बिल्डअप जो है बैंक निफ्टी में देखने को मिला। पीसीआर 0.54 पर बहुत ही कमजोर बना हुआ है। वहीं कॉल राइटिंग अगर हम देखें तो 45,000, 45,200 में अच्छी खासी कॉल राइटिंग, वहीं 44,800, 44,700 में पुट का अच्छा खासा बिल्डअप हमको देखने को मिला है। आने वाले सत्रों के लिए अगर हम इसी के बेसिस पे एक ओआई डेटा के हिसाब से रेंज निकाले तो 45,200 और 44,500 यानी 45,200 और 44,500 यह रेंज जो है निकल कर आ रही है। तो बैंक निफ्टी के लिए तो यहाँ तक। अब हम बात करते हैं आ, आपके फेवरेट सेगमेंट पर यानी कि कौन से ऐसे सेक्टर्स है कौन से ऐसे स्टॉक्स है जिस पर आपको नजर रखनी चाहिए जिस जिनको आपकी वॉच लिस्ट में जरूर शामिल होना चाहिए। तो सबसे पहले जिनकी आज अर्निंग्स आने वाली है उनमें है हिंडाल्को, आयशर मोटर, आईआरसीटीसी और नौकरी यानी इन्फोएज। तो इन स्टॉक्स को आपकी वॉच लिस्ट में जरूर होना चाहिए। वहीं अगर हम फार्मा सेक्टर्स की बात करें तो doctor Reddy, Apollo hospital, Zydus life, Divi's lab जैसे फार्मा और हेल्थ केयर स्टॉक्स ने अपना शानदार प्रदर्शन जो है वो जारी रखा है और वो इस बात से स्पष्ट होता है कि फार्मा इंडेक्स उच्च स्तर पर और ज्यादा मजबूती दिखा रहा है। व्यापक बाजार से अगर हम बात करें तो Bajaj auto, HCL tech, MRF, Coforge और वोल्टास जैसे स्टॉक्स में बढ़िया तेजी जो हमको देखने को मिली है और ये वॉच लिस्ट में जरूर होने चाहिए क्योंकि जब बाजार गिरे और स्टॉक फिर भी तेजी दिखाए तो एक रिलेटिव आउट परफॉर्मेंस वहां पे नजर आ रही है, तो इनको वॉच लिस्ट में जरूर होना चाहिए। पीएसयू के ऊपर अगर हम आए तो पीएसयू नामों में बॉटम फिशिंग से तब तक बचे जब तक स्थिर बॉटम गठन का कोई संकेत ना मिले, यानी बॉटम फिशिंग के लिए भी पहले कुछ फॉर्मेशंस या स्टेबिलिटी आना जरूरी है, तब वहां पे कोई सेंस बनेगा बॉटम फिशिंग का। एफआईडीआई डेटा को अगर हम देखें तो कैश में 126.60 करोड़ रुपए की खरीदारी की, वहीं डीआईआई ने भी 1711.75 करोड़ रुपए की जो है खरीदारी की, यानी एफआईआई और डीआईआई दोनों ही कल बायर्स रहे। इंडेक्स फ्यूचर्स के लिए एफआईआई का जो लॉन्ग शॉर्ट रेशियो है वो अभी भी दोस्तों 34.10 यानी 34.10 पर कमजोर है, क्योंकि शुद्ध आधार पर उन्होंने चौबीस सौ बयासी इंडेक्स फ्यूचर्स जो है बेचे हैं। स्टॉक वायदा के मोर्चे पर देखें तो एफआईआई ने 18,605 कॉन्ट्रैक्ट खरीदे हैं, वहीं ऑप्शंस के मोर्चे पर एफआईआई ने एक लाख सात हजार पांच सौ तेईस कॉन्ट्रैक्ट्स बेचे हैं और 9,728 पुट ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट्स भी दोस्तों बेचे हैं। तो फ्रेंड्स आज के पॉडकास्ट में बस इतना ही। हमारे पॉडकास्ट को नियमित रूप से सुनने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।
Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.